हमारे देश में किसान दलहनी फसलों की खेती बहुत ही चाव से करते हैं। इसकी खेती से किसानों को अच्छा मुनाफा मिलता है। चूँकि बाजार में दालों की मांग अधिक होती है तो इसकी उपज भी ज्यादा होती है। मूंग और उड़द की फसल भी ऐसी फसलें हैं जिससे मुनाफा अच्छा होता है। हालाँकि जानकार कहते हैं कि मूंग और उड़द की फसल में लगने वाले रोगों की वजह से फसल इसकी चपेट में आ जाती है और इसका उत्पादन पर बहुत बुरा असर पड़ता है। ऐसे में रोगों से फसल को समय रहते बचा लेना चाहिए।
उड़द और मूंग दाल में लगने वाली प्रमुख या इम्पोर्टेंट जो रोग है, उसमें से आता है सर्कोस्पोरा लिप स्पॉट। दूसरी वाली डिजीज़ है जो वायरल डिजीज़ बोला जाता है, वो है येलो मोज़ेक वायरस। फिर तीसरा वाला डिजीज़ आता है इसमें कि बैक्टीरियल वाला लीफ स्पॉट भी आता है। तो इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट वाला जो है सर्कोस्पोरा लिप स्पॉट डिजीज़ होता है। इसमें क्या होता है कि पत्ते में ज़्यादा उसका धब्बे या पहले पीली कलर फिर उसके बाद ब्राउन कलर के आके धब्बे आ जाते हैं और जब ज़्यादा उसका फेवरेबल कंडीशन आने लगता है तो उसका सीवियर फॉर्म में और बहुत मात्रा में उसका पत्ते में भूरे रंग के धब्बे आ जाते हैं और वो पत्ते पेड़ पेड़ से गिरने लग जाते हैं। उसके कारण हमारे प्रोडक्शन में बहुत कमी होगा और फिर हम लोग का यील्ड लॉस होने में इसका बहुत बड़ा हाथ होता है।
जहाँ तक इसकी रोकथाम की बात है तो इस रोग से फसल को बचाने के लिए बुआई से पहले कैप्टन या थीरम कवकनाशी से बीज को उपचारित कर लेना चाहिए।
जैसे ही डिजीज़ या जैसे ही रोग का वहाँ में हमारे खेत में लक्षण दिखाई देने लगे तो हम लोग इसके लिए रोकथाम के लिए फफूंदनाशक जैसे कार्बेंडाजिम लगा सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं, छिड़काव कर सकते हैं। वो भी zero point zero five percent ये परसेंट में लगाना है, वो भी तीन या चार बार दस या पंद्रह दिनों के अंतर में दो तीन बार लगाने से इसका रोकथाम कर सकते हैं। और दूसरी बात है कि जब भी हम लोग को ये खेती करना है, खेती करने के बाद जब उसका हम लोग हार्वेस्टिंग होने के बाद जितना भी जो हम लोग का जो स्ट्रॉ या स्टबल्स रह जाते हैं खेत में, उसको निकाल के एक अलग जगह पे उसको ठीक से उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए ताकि जो फफूंद होते हैं वो उसमें ही छिपा रहता है, उसमें ही उसका सर्वाइव होता है। तो इसी के लिए उसको ट्रीटमेंट देना बहुत ज़रूरी होता है। और इसके साथ साथ जो हम लोग के खेत में जो घास होते हैं उगा रहता है, उसको भी हम लोग को निकाल के ताकि उसका भी वहाँ से रोग जो निकल के आ रहा है फफूंद, वहाँ में भी वो लोग जी जीवित रहता है। तो इसी के कारण हम लोग को बहुत सारा सावधानी रखना पड़ेगा और जब भी हम लोग लगाए जाएगा खेत में तो उसको हम लोग बहुत रेगुलरली जाके हम लोग को मॉनिटर करना पड़ेगा ताकि डिजीज़ आ रहे हैं कि नहीं, ताकि हम लोग सही टाइम पे उसको कंट्रोल में ला सकें।
पीला चितेरी रोग ये एक विषाणु जनित रोग है। इस रोग में पत्तियों पर पीले धब्बे पड़ जाते हैं जो तेजी से फैलने लगते हैं। इसमें पत्तियाँ पूरी तरह से पीली दिखाई देती हैं। विशेषज्ञ कहते हैं कि मूंग और उड़द की फसल में ये रोग सफेद मक्खी द्वारा फैलता है। इसकी रोकथाम के लिए खेत में आवश्यकता अनुसार ऑक्सीडेमोटॉन मिथाइल प्रतिशत या डायमेथोएट को पानी में घोलकर छिड़कना चाहिए।